Hey guys, welcome back to another video. मैं आकाश कुमार, स्वागत है फिर से हमारे नए वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं अपने टाटा की सबसे safest premium hatchback Tata Altroz के बारे में। और ये वेरिएंट जो होने वाली है वो XM वेरिएंट होने वाली है। और इस वेरिएंट को मैं बेस मॉडल का बादशाह भी बोलना चाहूँगा। ऐसा मैं किस लिए बोल रहा हूँ वो आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। इस, उससे पहले मैं बता दूं इस गाड़ी का प्राइस क्या है, क्योंकि इस गाड़ी का प्राइस जो है वो आपको एक्स शोरूम सात लाख की आपको देखने के लिए मिल जाता है ऑल ओवर इंडिया। और इसमें सात लाख से लाख में भी आपको हर महीने कुछ नया नया स्कीम देखने के लिए मिल जाता है, जिसमें आपको बीस हज़ार पच्चीस हज़ार, फिलहाल तो इस मॉडल में आपको पच्चीस हज़ार का डिस्काउंट देखने के लिए मिल जाता है। यानी कि सात लाख के अंदर में ये गाड़ी आपको मिल जाती है। बाकी ऑन रोड आते आते ये गाड़ी आपको सात लाख अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार के आसपास में ये गाड़ी आपको ऑन रोड देखने के लिए मिल जाती है। तो आप बात करेंगे इस गाड़ी के मॉडल की, तो ये आपका सबसे बेस आता है एक्सी, उसके बाद आता है XM, उसके बाद आता है xms, उसके बाद आता है XM plus, XM plus S, X T, X Z, X Z plus S, ये सारे मॉडल आते हैं। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं XM मॉडल के बारे में। तो चलिए हम जानते हैं इस मॉडल में आपको क्या क्या कंपनी ऑफर करती है। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही आप हमें Insta में भी फॉलो कर सकते हैं। साथ ही अगर अपने कोई भी Tata Motors की गाड़ी से इंक्वायरी करना चाहते हैं तो अपने नियरेस्ट वासुदेव ऑटो में विजिट कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट मुझसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस गाड़ी में हमें कंपनी क्या क्या ऑफर करती है। सबसे पहले बात करें हम गाड़ी की कीज़ की, तो कीज़ देख सकते हैं आपको ऐसा कुछ की देखने के लिए मिल जाता है, जो कि सेंट्रल लॉकिंग में है। ऐसा कुछ आपको लॉक अनलॉक का फॉलो मी हेडलैम्प का बटन भी देखने के लिए मिल जाता है, जो कि डेढ़ मिनट तक ये जला हुआ रहता है। जिनको नहीं पता मैं बता दूं, अगर आप गाड़ी को कहीं पार्किंग में खड़े रखते हैं, आपको गाड़ी ढूंढने में दिक्कत हो रही है या फिर अंधेरा है, घर पार्किंग से रूम जाना है, तो ये उस टाइम में काम आती है। फ्लिप की इसमें आपको देखने के लिए एक मिलता है, एक आपको मैनुअल की देखने के लिए मिल जाता है। अब बात करते हैं गाड़ी की लुक्स की, तो देख सकते हैं ऐसा कुछ आपको लुक देखने के लिए मिल जाता है। मेरी पर्सनल फेवरेट है इस कंपनी की गाड़ी में लुक की बात करें तो सबसे ज़्यादा पसंद मुझे Altroz है। फ्रंट से बात करें तो ऐसा कुछ इसका फ्रंट फेस देखने के लिए मिल जाता है डुअल टोन बम्पर के साथ में। हमने यहाँ पे देखा तो यहाँ पे आप पहले आपको ट्रायरो शेप देखने के लिए मिलता था, लेकिन अब इसमें आपको बर्फी डिजाइन का यहाँ पे शेप देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको नया वाला टाटा का लोगो भी देखने के लिए मिल जाता है। नीचे आते तो यहाँ पे आपको डुअल टोन में बम्पर देखने के लिए मिल जाता है, जिसमें यहाँ पे देख सकते हैं ब्लैक कलर यहाँ पे रखा गया, जो कि लुक को थोड़ा इनहेंस करता है। हालांकि व्हाइट व्हाइट होता तो थोड़ा सा बोर लगता। लाइट की बात करें देख सकते हैं यहाँ पे ऐसा कुछ आपको डुअल चैम्बर लाइट देखने के लिए मिल जाता है, बट यहाँ पे प्रोजेक्टर नहीं है। आपका लो बीम और हाई बीम के लिए अलग अलग चैम्बर देखने के लिए मिल जाता है। फॉग लाइट इसमें आपको देखने के लिए नहीं मिलता है इस वेरिएंट में। और यहाँ पे आपको नीचे पूरा क्रोम एलिमेंट देखने के लिए मिल जाता है। अब हम बात करते हैं साइड की, तो देख सकते हैं साइड से ऐसा कुछ गाड़ी का लुक आपको देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी बेहतरीन लगता है साइड से ये गाड़ी। अब वहीं पर हम नीचे आते हैं टायर की बात करते हैं। टायर है इसमें आपको सोलह इंच का टायर देखने के लिए मिल जाता है। प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे आपको one eighty five sixty R sixteen के यहाँ पे आपको व्हील देखने के लिए मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो यहाँ पे आपको one sixty five M M का ग्राउंड क्लियरेंस देखने के लिए मिल जाता है। ऊपर आते हैं तो यहाँ पे आपको फेंडर पे इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे आपको ये ओ आर बी एम बड़ा सा देखने के लिए मिल जाता है, जिसमें लाइट इंडिकेटर तो नहीं है, इंडिकेटर आपका फेंडर पे दिया गया है। साइड से यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसा कुछ ये आपको ब्लैक एलिमेंट देखने के लिए मिल जाता है पियानो ब्लैक में, जो कि काफ़ी सुंदर लगता है देखने में। और यहाँ पे हैंडल भी आपको बॉडी कलर देखने के लिए मिल जाता है, यानी कि बाहर से कहीं से भी ब्लैक सॉरी बेस मॉडल नहीं देखने के लिए लगता है। हालांकि आप एलॉय व्हील लगा देंगे तब तो गाड़ी को कोई बता ही नहीं सकता कि ये बेस मॉडल बेस मॉडल है। पीछे से आते हैं तो देख सकते हैं पीछे से ऐसा कुछ आपको लुक यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, जो कि ये ब्लैक है तो काफ़ी सुंदर ये ब्लैक वाला लुक देता है। और शेप जो गाड़ी का है लाइन देख सकते हैं, बॉडी लाइन पूरा एरोडायनेमिक्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी सुंदर लगता है देखने में। फ्यूल टैंक यहाँ पे आपको थर्टी सेवन लीटर का फ्यूल टैंक देखने के लिए मिल जाता है। पीछे बात करें तो यहाँ पे आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर भी दो देखने के लिए मिल जाते हैं। लाइट की बात करें यहाँ पे टेल लाइट आप देख सकते हैं, ऐसा कुछ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। पीछे अगर बैक करेंगे तो आपको सिर्फ एक लाइट यहाँ पे जलता हुआ दिखेगा। यहाँ पे Altroz की बैजिंग आपको देखने के लिए मिल जाती है ब्लैक कलर में और व्हाइट से क्रोम से लिखा हुआ, जो कि काफ़ी सुंदर लगती है। बात करते हैं बूट स्पेस, यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर भी देखने के लिए मिल जाता है बूट ओपन के लिए, जो कि अच्छी बात है, बेस मॉडल में ज़्यादा देखने के लिए नहीं मिलता है। पैकिंग के बाद देखते हैं यहाँ पे आपका इंसुलेशन जो है वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे आपको पैक करके रखा गया है। पार्सल ट्रे इस मॉडल में आपका नहीं आता है। बूट स्पेस की बात करें तो यहाँ पे थ्री फिफ्टी लीटर का यहाँ पे आपको Altroz में बूट स्पेस देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपका ये टूल्स की गाड़ी के साथ में देखने के लिए मिल जाते हैं और ये आपका स्टेपनी साइज देखने के लिए मिल जाता है, ऐसा कुछ है। साइज की बात करें तो इसका आपको चौदह इंच का यहाँ पे आपको स्टेपनी देखने के लिए मिल जाता है, जैक वगैरह सारा कुछ इसमें आपको मिल जाएगा। तो ये हो गई Altroz की बूट स्पेस। और यहाँ पे अगर आपके पास एक्स्ट्रा सामान है तो आप यहाँ से इसको फोल्ड भी कर सकते हैं, यहाँ से और यहाँ से बटन दबा के। अब हम बात करते हैं स्पेस की। तो अब अब हम आते हैं गाड़ी के पीछे और देख सकते हैं यहाँ पे आपका हैंडल जो है वो आपको ओपन करने के लिए यहाँ से मिल जाता है, तो कि जो कि थोड़ा सा स्टाइलिश भी लगता है देखने में। बहुत से लोगों को ये थोड़ा सा और लगता है, बहुत से लोगों को आदत नहीं है तो उनको पसंद नहीं आता है, बट कुछ लोगों को ये काफ़ी पसंद आता है। यहाँ पे देख सकते हैं आपका डोर जो है वो आपका बिल्कुल 90 डिग्री डोर ओपन हो जाता है, जिससे आपका ईजी हो जाता है काफ़ी नॉट. अगर आपके फैमिली मेम्बर में कोई बुजुर्ग है तो उनको अंदर जाना और आने में काफ़ी हो जाता है, अंदर ईजी हो जाता है। यहाँ पे आपका डोर का पैडिंग जो है वो आपको डुअल टोन में देखने के लिए मिल जाता है। एक आपका बेज कलर और ब्लैक कलर का यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। टेक्सचर की बात करें तो यहाँ पे टच करके काफ़ी अच्छा फील होता है। यहाँ पे आपका ट्विटर का प्लेसमेंट दिया हुआ है, बट यहाँ पे ट्विटर प्लेस नहीं किया गया है। यहाँ पे आपको पावर विंडो भी इसमें देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको एक बॉटल होल्डर का भी ऑप्शन जगह देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे आपका स्पीकर कंपनी फिट इसमें देखने के लिए मिल जाता है। बात करें लेग रूम की तो देख सकते हैं पाँच फीट आठ इंच मेरा हाइट है, उस हिसाब से यहाँ पे इतना लेग रूम देखने के लिए मिल जाता है। और ये हाइट मेरा पाँच फीट आठ इंच है तो इतना आपको हेडरूम देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे आपको तीसरा आदमी बैठेगा तो उसको यहाँ पे पैर रखने में दिक्कत नहीं होगा। फ्लैट बॉटम यहाँ पे आपको ये चीज़ देखने के लिए मिल जाता है। आपको यहाँ पे हैंडल भी देखने के लिए मिल जाता है तीनों साइड में। अगर आप ऑफ रोड वगैरह में जाते हैं तो ये काफ़ी हेल्प करने वाले हैं।
तो ऐसा कुछ यहाँ पे आपको बैक का लुक देखने के लिए मिल जाता है। सीट इसमें आपको पांचों सीट बेल्ट लगाना पड़ेगा, वरना आपका ये अलार्म बजते रहेंगे। यहाँ पे आपका रियर एसी वेंट वगैरह कुछ नहीं आता, लेकिन यहाँ पे आपका थोड़ा सा प्लेस आ जाता है सामान वगैरह रखने के लिए। अब हम जाते हैं आगे और देखते हैं आगे हमें क्या क्या इस गाड़ी में देखने के लिए मिल जाता है। तो डोर तो जैसा कि मैंने बोला था बॉडी कलर यहाँ पे आपको डोर देखने के लिए मिल जाता है। डोर की इसमें भी आपको डुअल टोन यहाँ पे पैडिंग देखने के लिए मिल जाता है। इसमें आपको चारों पावर विंडो के कंट्रोल मिल जाता है। इसलिए मैं बोला था क्योंकि ज़्यादातर ये चीज़ ना ख़राब हो जाता है अगर आप बाहर से लगवाते हैं तो, क्योंकि ये डेली चीज़ वा, यूज़ वाली चीज़ है। तो ये आपको बेस मॉडल में ही लगा हुआ मिल जाता है एक्सएम मॉडल में, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छा होता है। इसलिए मैंने इसको बोला था कि बेस मॉडल के हिसाब से सबसे बेस्ट ये होने वाला है। यहाँ पे आपको एक स्पीकर देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपका एक बॉटल होल्डर, एक अम्ब्रेला होल्डर और ये थोड़ा सा स्पेस यहाँ पे आपको अलग से देखने के लिए मिल जाता है। बात करें अंदर की तो देख सकते हैं अंदर कुछ ऐसा लुक देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको सीट हाइट एडजस्टेबल सीट भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। बस इस प्राइस में और इस मॉडल बेस मॉडल में ही आपको ये चीज़ देखने के लिए मिल जाता है। स्टीयरिंग की बात करें तो यहाँ पे आपको डी शेप स्टीयरिंग व्हील देखने के लिए मिल जाता है, जो कि लुक को भी थोड़ा इनहेंस करता है और पेट वगैरह की निकाह है तो वो <laughs> सटता नहीं है। ये चीज़ यहाँ पे आपको एक फ़ायदा भी हो जाता है। स्टीयरिंग की बात करें तो यहाँ पे आपको टिल्ट स्टीयरिंग देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ से आप एडजस्ट कर एडजस्ट कर सकते हैं स्टीयरिंग को, किस हाइट में आपको कंफर्टेबल है उसी हाइट से आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नया वाला टाटा का लोगो देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल भी देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन ये क्या, इसमें म्यूजिक सिस्टम नहीं है? जी हाँ, ये इसलिए मैं बोला था बहुत से लोगों को पसंद नहीं आता है कंपनी का म्यूजिक सिस्टम। जो बाहर से काम करवाना चाहते हैं उनके लिए ये मॉडल काफ़ी बेस्ट होने वाला है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो ख़राब होने वाली चीज़ थी वो तो आपको कंपनी से मिल जाती है, लेकिन आपको यहाँ पे स्पीकर लगाने का और कैमरा लगाने का जगह आपको यहाँ पे दे दिया गया है। तो ये काफ़ी अच्छा पॉइंट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। बट I R B M जो है इसमें आपको डे नाइट वाला I R B M देखने के लिए नहीं मिलता है। और ये लाइट जो काफ़ी परेशान करता है लोगों को, उसमें ये चीज़ भी अभी भी वही वाली लाइट देखने के लिए मिल जाता है। वैनिटी मिरर में आपको नहीं देखने के लिए मिल जाता है। ग्लव बॉक्स की बात करें देख सकते हैं यहाँ पे आपको काफ़ी बड़ा ग्लव बॉक्स देखने के लिए मिल जाता है। एसी वेंट आपको बिल्कुल वैसे ही मिलते हैं। इसका डैशबोर्ड का डिज़ाइन जो है वो, इसका टेक्सचर जो है वो काफ़ी अच्छा है, जो कि सभी मॉडल में आता है। टॉप मॉडल में भी बिल्कुल ऐसा ही देखने के लिए मिल जाता है। और एसी के वेंट के साइड साइड में आपको ये मैट क्रोम भी देखने के लिए मिल जाते हैं। ये हज़ार का बटन यहाँ पे। एसी की बात करें तो एसी का लुक भी है जो काफ़ी अच्छा है। जो पहले एक्सी मॉडल में आपको ये गोल गोल नोब जो तीनों आते हैं वो ना आकर के इसमें आपको ऑटो एसी के तरह से दिख जाता है। यहाँ पे आपको ब्लू कलर का मूड लाइटिंग भी थोड़ा सा देखने के लिए मिल जाता है। चार्जिंग यहाँ का सॉकेट आपको ये मिल जाता है। यहाँ पे आपको इको मोड का बटन देखने के लिए मिल जाता है। हाई स्पीड की ये गाड़ी है तो ऐसा कुछ यहाँ पे आपको गियर नोब देखने के लिए मिल जाता है। वाइपर वगैरह के कंट्रोल सारे कुछ यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। और एक ये प्लस पॉइंट है, आपको यहाँ पे आइडल स्टार्ट स्टॉप का बटन भी देखने के लिए मिल जाता है। चाबी लगाने के जगह में यहाँ पे काफ़ी अच्छा रिंग लाइट देखने के लिए मिल जाता है, जो कि अंधेरे में भी आप चाबी इजी से लगा सकते हैं और लुक भी इसका काफ़ी सुंदर आता है। अगर चाबी ऑन करने के बाद ऐसा कुछ यूजर इंटरफेस यहाँ पे आपको ऐसा कुछ यहाँ पे आपको इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है, जहाँ पे दोनों साइड अनलॉक और बीच में आपको छोटा सा डिजिटल देखने के लिए मिल जाता है। गेट अनलॉक अनलॉक का सारा कुछ फीचर इसमें आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। फ्यूल गेज वगैरह भी आपको इसी में देखने के लिए मिल जाता है। सिटी मोड वगैरह यहाँ पे आपको शो करेगा। बाकी सारा आपको देख सकते हैं आरपीएम का यहाँ पे है, स्पीड का यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। वेल, तो अब हम बात करते हैं गाड़ी इंजन की। इंजन इसमें आपको कौन सा देखने के लिए मिल जाता है?
तो ऐसा कुछ यहाँ पे आपको बोनेट ओपन हो जाता है और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आप ये काफ़ी हैवी आपको यहाँ पे आपको बोनट देखने के लिए मिल जाता है, जिससे आप गाड़ी फाइव स्टार भी यही सब चीज़ों से हो जाती है। इसमें आपको 1.2 लीटर का रेवोट्रॉन इंजन देखने के लिए मिल जाता है, जो कि थ्री सिलेंडर होने वाली है। और इसमें पावर की बात करें तो 88 पीएस की पावर जनरेट करके देती है और टॉर्क की बात करें एक सौ पंद्रह एन का टॉर्क जनरेट करके दे देती है ये वाली Tata Altroz की इंजन। तो ये थी अपनी Tata Altroz. और इसको मैं बेस मॉडल का बादशाह इसलिए बोल रहा था क्योंकि इस गाड़ी में देख सकते हैं जितने मतलब कि ज़रूरत की चीज़ होते हैं जो डेली यूजेज में आते हैं और जो चीज़ मतलब कि ख़राब हो सकते हैं वो सब चीज़ आपको इसमें कंपनी फिटेड मिल जाता है, जैसे कि सेंट्रल लॉकिंग हो गया, पावर विंडो हो गया, ये सब आपको कंपनी फिटेड मिल जाता है। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल भी देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे आपको सोलह इंच का टायर भी देखने के लिए मिल जाता है। इसलिए मैं इसको बेस मॉडल का किंग कहने वाला हूँ, क्योंकि इसमें आपको सिर्फ टायर आपको चेंज नहीं कराना पड़ेगा, सिर्फ आपको एलॉय लगाना पड़ेगा, आपको म्यूजिक सिस्टम का वायरिंग ज़्यादा कुछ आपको बैठाना नहीं पड़ेगा, सिर्फ आपको सिस्टम लगाना है और पीछे कैमरा लगाना है, स्पीकर आपके लगे हुए हैं। इसलिए मैं इस मॉडल को बेस मॉडल बोलने वाला हूँ। काफ़ी वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट भी ये हो सकता है। आप लोगों को कैसी लगती है ये गाड़ी और कैसी लगी है वेरिएंट? अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता है फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।